करन और निशा के रिष्टे की सच्चाई आई सामने क्या सच बयां कर रहा है ये विडियो अब खूम वाइरल हो रहा है दोनों का ये पुराना विडियो वेल कौन सा है ये विडियो और क्या है पूरी खबर आईए जानते है निशा रावल और करन महरा तीवी इंडस्ट्री के पसंदीदा कपल्स में से एक रही है वो अकसर सोशल मीडिया पर अपनी खूबसूरत फोटोज और विडियो शेयर करते रहते हैं लेकिन फिर अचानक खबर आई की निशा ने अपने पती करन के खिलाफ F.I.R. तज कराई है वो रिष्टा जो सभी के सामने एक मिसाल बना हुआ था अचानक धोका और विश्वास के भेट चरता न जराया मीडिया रिपोर्स के अनुसार निशा ने करन पर मार पीट और एक्स्टा मेरिटियल अफैर होने के आरोप लगाये थे कुछ दिनों पहले ही निशा रावल के सिर पर चोट वाली फोटोस इंटरनेट पर खूब वारल हो रही थी इस पर करन का कहना था कि निशा ने खुद अपना सिर दिवार पर मारा था और उन्हें बरबात करने की धमकी दी थी बैरहाल दस साल पुराना ये रिश्टा उस पड़ाव पर पहुँच गया है जहां से अब लौटना मुश्किल है इसी बीच इस कपल का एक पुराना वीडियो सामने आया है जुसे निशा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेर किया था इस वीडियो को निशा ने एपरिल में पोस्ट किया था वीडियो में निशा कंटेंट को लेकर बात कर रही है जो उन्होंने फैंस के लिए बनाए है लेकिन करन उनकी किसी बात में रूची नहीं दिखा रही है और एक जगा उन्हें प्रॉबलम बता रही है इस पर निशा उन्हें अपने शब्द वापस लेने के लिए कह रही है हाला कि ये वीडियो मस्ती में बनाया गया हो पर इससे पता चलता है कि उनके बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार निशा ने 31 मई 2021 को करन के खिलाव F.I.R. दज कराई थी निशा का आरोब था कि करन ने उन्हें दिवार पर धक्का दिया था जिससे उन्हें सिर्पर चोट आई थी इसके बाद करन को मुंबई पुलिस ने गिरफतार भी किया था लेकिन फिर उन्हें बेल मिल गई वेल, कौन सही है और कौन गलत? ये कहना तो बहुत ही मुश्गिल है और आप तो वक्त ही बताएगा कि इस केस में कौन सही है और कौन गलत लेकिन आपका क्या कहना है इस पूरी खबर पर हमें कमेंट सेक्शन में लिक कर जरूर बताएं and also do like, follow and subscribe to Delhi Masala on Facebook, Instagram and YouTube